और आज देखिए, आज भारत के बैंकिंग सिस्टिम को दुनिया में एक स्ट्रॉंग और सस्टेनेबल सिस्टिम माना जा रहा है। जो बैंकिंग सिस्टिम कभी दूबने की कगार पर था, वो बैंकिंग सिस्टिम अब प्रॉफिट में आ गया है और क्रेडिट में रिकॉर्ड बृद्धी दिखा रहा है। प्रेंड आप भी जानते हैं कि सिर्फ दस साल में इतना बड़ा परिवर्ता आना आसान नहीं था। ये बड़लाव इसलिए आया क्योंकि हमारी नीती, नियत और निर्णयों में स्पष्टता थी। ये बड़लाव इसलिए आया क्योंकि हमारे प्रयासों में द्रड़ता थी, इमानदारी थी। आदेश देख रहा है, जब नियत सही होती है, तो नीती सही होती है, जब नीती सही होती है, तो निर्णय सही होते हैं, और जब निर्णय सही होते हैं, तो नतीजे सही मिलते हैं। इन्शॉर्ट मैं यही कहना चाहता हूँ नियत सही तो नतीजे सही कैसे देश का बैंकिंग सिस्टम ट्रांस्फर्म हुआ यह अपने आप में एक स्टडी का विशह है हमने कोई भी सिरा ऐसा नहीं था जिसे ऐसे ही छोड़ दिया हो हमारी सरकार ने रिकनिशेशन, रिजॉलूशन और रिकेप्रिलाजेशन की रणन दीती पर काम किया पब्लिक सेक्टर बैंक की हाला सुधारने के लिए सरकार ने करीब साड़े तीन लाग करोड का केपिटल इन्फूजन किया और साथ ही गवनन समंदी कई रिफॉंस भी किये अकेले इन्सॉल्वंसी और बैंकरप्सी कोड की नई व्यवस्था से ही करीब सबातीन लाग करोड के लोंस रिजॉल्व हुए और एक आंकरा देश वासियों को जरूर जानना जरूरी है 27,000 से ज़्यादा ऐसी एप्रिकेशन जिसमें 9 लाग करोड रुपे से ज़्यादा का अंडरलाइंग डिफॉल्ट था वो आई बीसी में एडिमिशन से पहले ही रिजॉल्व हो गई ये दिखाता है कि इस नई विवस्ता का सामर्थ कितना ज़्यादा है बैंकों का जो ग्रॉस एन पीए 2018 में सवा 11 प्रतिसत के आसपास था वो सितंबर 2023 आते आते तीन प्रतिसत से भी कम हो गया आज ट्वीन बैलेंस इट की समस्या अतीत का हिस्ता हो चुकी है आज बैंक की क्रेडिट ग्रोथ 15 परसंट तक हो गई है और मैं इन सभी उपलब्द्यों में RBI की सह भागिदारी और प्रयासों की भी बहुत बड़ी भूमी का रही है और वो बधाई के पात्र है सात्यों RBI जैसे संस्थान के बारे में चर्चा अक्सर फाइनांचिल डेफिनेशन और कठीन टर्मिलोजिस तक ही जिमित रह जाती है आपका कार्य जितना जटील है उसमें ये स्वाभाविक भी है लेकिन आप जो काम करते हैं